मित्रों चे मातादी कैसे हैं आप सब ये बताने के लिए कमेंट में चे मातादी चरू लिखे मातारानी आप सभी का कल्यान करेंगे मित्रों वर्स दोहजार चौबिस में जगनाथ रथयात्रा कब है जानिये सही तीनवत तारी क्या है और द्वतियाति थी कब सुरू होगी कब समाप्त होगी जानेंगे इस वीडियो में लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को स सस्क्राइब करेंगे और वीडियो परसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और जादे से जादे से करेंगे मित्रों हिंदू धर में जगनाथ रथयात्रा का बहुत महत्तो होता है हिंदी पंचांग के अनुसार प्रतीक वर्स आसाड के महिने में सुक्ल पक्ष की द्वतिया तिथी को जगनाथ रथयात्रा निकाली जाती है इस रथयात्रा का आयोजन उरिशा की जगनाथ मंदिर से होता है धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस रथयात्रा को देखने मात्र से ही सभी तरह की पापों से मुक्ती मिलती है और मृतियों के बाद मोक्ष की प्राप्ति होती है जगनात मंदिर भारत के पवित्र चार धामों में से एक है यह मंदिर 800 वर्ष से भी अधिक प्राचीन है इस मंदिर में भगवान जगनात उनके भाई बलभद्र और बहन सुभद्रा की दर्शन करने मात्र से सभी मनुकामनाएं पूरी होती है भगवान जगनात का विसाल रत दस दिनों के लिए बाहर निकलता है इस यात्रा में सबसे आगे बलभद्र का रत चलता है जिसे ताल द्भच कहा ज़ता है और बीच में सुभद्रा का रत चलता है जिसे पद्मरत कहा जाता है और सबसे अंत में भगवान जगनात का रत चलता है जिसे नंदी घोस कहा जाता है मित्रों अब पूजा करने की बिधी को भी चान लेते हैं जो इस प्रकार है भगवान जगनात की रत यात्रा में सामिल होना चाहिए वसात ही सक्चे मन से भगवान जगनात की उपासना करनी चाहिए अगर किसी कारण बस जगनात रत यात्रा में सामिल नहीं हो पाते हैं तो घर पर है भगवान जगनात की उपासना करे उन्हें भोग लगाएं और सक्चे मन से उनके मंत्रों का जाप करे मित्रों अब पूजा करने का सुप मुहुरत को भी चान लेते हैं जो इस प्रकार है सुबह चार बच कर उनसट मिएट पर